सब्सक्राइब तो माई चैनल फोर मोर अमेजिंग कंटेंट मुझे अभी याद है दोस्तों जब दिवाली तरफ जो है जब लैपटॉप का पीक सीजन चल रहा था फ्रेंट तब मुझे हर कोई दूसरे कमेंट में यही पूछता था कि लेनेवो लीजन 5 का जो AMD वाला वेरियंट है वो कब आएगा यह भी था दोस्तों क्योंकि जिस तरीके से इस लैपटॉप को दिखाया गया था कि one of the cheapest AMD laptop with lot of powers and lot of specs to offer लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं हुआ 85,000 रुपीज में दोस्तों इसका ही आपको एक Intel वाला वीरेंट मिल जाएगा जिसके लिए अगें मैंने लिंक आपो लोगों को description box में दे दी है वो है Lenovo Legion 5i जो कि आप लोगों को i7 processor offer करता है बात यहां तक ही सिमित नहीं है दोस्तों साथ में आपको जो storage options है दोनों लैपटॉप में same मिलता है 256GB SSD plus 1TB of hard disk weight भी दोनों का लगबग 2.3kg आपको देखने को मिलता है दोनों में ही आपको जो है white backlit keyboard देखने को मिलते हैं दोनों में ही आपको 120Hz की 250 nits वाली display देखने को मिलती है दोनों में ही आप लोगों को 100% anti-ghosting देखने को मिल जाती है और friends में आपको बताता हूँ in India gaming laptop को जो है apart from gaming लोग जो है कई सारे कामों के लिए यूज करते हैं जैसे कि normal task के लिए तो चाहे वो आप AMD वाला ले लो या फिर Intel वाला ले लो दोनों में normal task में फरक में आपको बिलकुल कोई समझ में नहीं आएगा हाँ दो तिन difference आपको यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं दोस्तों जो लोगों को देखने को नहीं मिलने वाला फिर बात आती है दोस्तों i7 processor versus Ryzen 5 4600H दोनों की जो performance है दोस्तों on papers उसमें आप लोगों को थोड़ा बहुत फरक दिख जाएगा लेकिन reality में यह जो difference है दोस्तों reality में जो difference है काफी ज्यादा कम आपको देखने को मिलेगा दोनों मे ही आपको एक मन्त का xbox pass जो है दोस्तों free देखने को मिल जाता है बात करे port situation की तो वो भी जो है दोस्तों आप लोगों को पूरी की पूरी same यहाँ पे देखने को मिलती है port situation में भी जो है दोस्तों कोई बदलाव यहाँ पे नहीं किया गया है two cross two के जो है दोस्तों dolby audio enabled speakers द इंडिया launched for AMD version लेकिन इसका एक और variant है दोस्तों जो कि Ryzen 7 processor के साथ with RTX 2060 और GTX 1650 Ti के साथ में आपको देखने को मिलता है तो वो देखने को होगा दोस्तों की उसकी pricing जो है क्या होती है because अगर इस laptop को success होना है market में तो pricing काफी जादा aggressive रखनी होगी और अगर top variant दोस्तों अग भी काफी जादा महंगा होता है तो क्या हुआ दोस्तों अगर आप लोगों को मान के चलिए Lamborghini 40,000,000 में मिल रही है क्या आप उसको खरीदेंगे most of the people will definitely not purchase क्योंकि 40,000,000 अभी भी बहुत होते हैं 40,000,000 इंडिया में तो 40,000,000 ही होते हैं that is still out of reach for most of the people वैसी इस laptop के साथ में हैं दोस्तों भले ही यह लोग कुछ भी कहले कि AMD है काफी अच्छा hardware मिल रहा है लेकिन 85,000 it's still a lot more value for money to be paid for जहां तक मैंने वीवर्स की mental psychology को समझा है दोस्तों अभी भी इंडियन्स यही सोचते हैं कि 65,000 के बीच में बढ़िया से बढ़िया gaming laptop जो है उन लोगों को मिल झाल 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 झाल